तो hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Dev, this is my YouTube channel the science club Dausa YouTube channel पर मैं देवेंद्र एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि GNM की जो सेकंड राउंड counselling है वो कब स्टार्ट होगी, कितने नंबर तक वालों को कॉलेज मिल जाएगी और आपको अब कौन सी एक गलती है जो नहीं करनी है जिससे कि आप लोगों को फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिली है। बहुत सारे स्टूडेंट ने चेक कर लिया, जो चेक नहीं कर पाए वो मैंने पिछली वीडियो में बता दिया कि आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं, वहाँ जाकर आप चेकआउट करें, ठीक है ना। अब आप लोगों को एक ऐसी गलती आप लोगों ने करी है फर्स्ट राउंड counselling के टाइम जो आप लोगों को सेकंड राउंड में नहीं करनी है। उस गलती को अगर आप नहीं दोहराओगे तो आप लोगों को जो है सेकंड राउंड में कॉलेज ईजीली मिल जाएगी। अब कैसे मिलेगी, क्या पूरा प्रोसेस है, इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देख लेना। जो भी GNM के नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने the science club Dausa YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। पचास हज़ार सब्सक्राइबर भी हमारे कंप्लीट होने वाले हैं, तो जल्दी से प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि बीएससी नर्सिंग वाले स्टूडेंट की हम एक तरफा हम जो है उनकी अच्छे से उनको गाइडेंस करते हैं और उनको कॉलेजेस दिलवाने की कोशिश करते हैं। बहुत कम नंबर पर भी हम कॉलेज दिलवाएंगे। पिछली वीडियो में जैसे मैंने बताया कि मैंने मेरे ताऊ जी की लड़की को 72% पर अच्छी एक प्राइवेट कॉलेज दिलवा दी है और मुझे पता था प्राइवेट ही मिलेगी, तो फर्स्ट राउंड में अच्छी मैंने जो जो कॉलेज हमको चाहिए थी वो मैंने कॉलेज दिलवा दिया, क्योंकि हमने हमारे अकॉर्डिंग counselling करी थी, हमने हमारे अकॉर्डिंग कॉलेजेज भरी थी कि कैसे हमको भरनी है, कैसे मिलेगी, क्योंकि हमें एक्सपीरियंस है, इतने स्टूडेंट्स की हम करवा चुके हैं कि हमें एक्सपीरियंस हो गया कि हमें किस तरीके से भरनी है और कौन सी कॉलेज हमें अलॉट हो जाएगी। तो हमें कंफर्म था कि ये कॉलेज हम अलॉट हो जाएगी और वहीं जाकर हमने चेक किया कॉलेज हमको अलॉट हो चुकी है। तो अब वो वाली गलती आप लोगों को नहीं करनी है जो आपने फर्स्ट राउंड में कर दी है। जो मैं आप लोगों को बताऊंगा वो आप लोगों को ध्यान रखना है, बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, ताकि आप लोगों को कॉलेज अलॉट हो जाए। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे बोल रहे हैं कि सर हमें कॉलेज अलॉट नहीं है, हमारी अच्छी परसेंट रही थी फिर भी हमें कॉलेज अलॉट नहीं हुई है। तो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। अब देखो, मैंने जिस कॉलेज की बात कर रहा हूँ उस कॉलेज में 63 नंबर पर, मतलब 63 परसेंटेज है बायोलॉजी से, ठीक है ना, बायोलॉजी से 63 पर भी जो कॉलेज है अलॉट हो गई है। और कॉलेजेस के क्रम में बात करूँ तो यहाँ पर 55% पर भी कॉलेज अलॉट हुई है पीसीबी के अंदर। आर्ट्स की और पीसीएम की कट ऑफ थोड़ी हाई गई है, इसका आप ध्यान रखें, किस किस की, आर्ट्स की और पीसीएम की, ठीक है ना, पीसीएम की जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी हाई गई है। तो अब क्योंकि फर्स्ट राउंड के अंदर जो पीसीबी वाले हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले, उनको कॉलेजेज मिल चुकी है ज़्यादातर स्टूडेंट को। तो अब नंबर है किसका, आर्ट्स वाले स्टूडेंट का और मैथ वाले स्टूडेंट का, इन सभी का नंबर है, तो इनको अब कॉलेजेज मिलेगी। अब आप लोगों को क्या गलती नहीं करनी है, तो गलती ये नहीं करनी है, मैंने आप लोगों को फिर बता रहा हूँ, जितने स्टूडेंट के जितने नंबर है उसके अकॉर्डिंग आप कॉलेज भरो। मैं आप लोगों की फिर हेल्प कर दूंगा, जैसे ही सेकेंड राउंड स्टार्ट होगा तुरंत मैं आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहूँगा। अगर आप प्यार एंड सपोर्ट अच्छे ढंग से दिखाते हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लेना और उसको बेल आइकन पर ऑल पर सेलेक्ट कर लेना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अब आप लोगों को क्या करना है, अब आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं कि कितने कम नंबर पर भी कॉलेजेस मिल रही हैं, वो आप लोगों को मैं एक बार दिखा देता हूँ।
ठीक है ना। आ, तो अभी मैं यहाँ पर अगर बात करूँ तो देखो किस तरीके से आप देख सकते हैं, आर्ट्स वाला स्टूडेंट है और अनीता बगावत इनका नाम है। 61 पर भी इनको कॉलेज मिल गई है। अब आप बोलोगे कि सर हमारे तो 85% थे, हमको तो फिर भी कॉलेज नहीं मिली है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, 80-20 इसका भी आप लोगों को ध्यान रखना आप, क्योंकि आप इसको बार बार भूल जाते हैं, तो इसको भूलना नहीं है, इसको भी ध्यान रखना है कि 80% गर्ल्स ली जाएंगी, 20% बॉय लिए जाएंगे। तो बॉयज बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर हम तो इतनी मेहनत कर कर के 85% बना रहे हैं और यहाँ अगर हम बात करें तो यहाँ पर 58 वाले भी कॉलेज लेके जा रहे हैं। अब देखो थोड़ा सा मैं आप लोगों को मतलब बताऊं कुछ थोड़ा सा। अब यहाँ पे एक ये लड़की है ज्योति और एक है मोनिका। मोनिका की परसेंटेज देखो 88.6 है, ज्योति की परसेंटेज देखो 86, और यहाँ पर प्रियंका की देखो 58, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और दिखाऊं, यहाँ पर देखो अनीता की परसेंटेज देखो फिफ्टी सॉरी सिक्सटी वन और प्रिया गुप्ता की देखो 62, जबकि ये ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं बात करूँ, एक है शालू मीना, इसकी परसेंटेज है 84, कितनी है 84। तो अब यहाँ पर देख सकते हो बॉयज़ की परसेंटेज देखो एक बार और गर्ल्स की परसेंटेज देखो। गर्ल्स को 58 पर भी, 60 पर भी, 61 पर भी कॉलेज मिल रही है, जबकि एसटी और ईडब्ल्यूएस दोनों को मैं सेम मानता हूँ, क्योंकि ईडब्ल्यूएस में 10 नंबर का बोनस मिल जाता है। तो इस तरीके से एसटी और ईडब्ल्यूएस को मैं सेम मान रहा हूँ। फिर भी अब आप देख सकते हैं बॉयज़ की बेचारे की परसेंटेज है 84.8, गर्ल्स की परसेंटेज है यहाँ पर 60 मान लेते हैं। तो इतना बड़ा डिस्टेंस है, मतलब डिफरेंस है, ये आप समझ सकते हैं। तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो मैं कॉलेजेस बताऊंगा अब वो आप भर देना, ठीक है ना। जो मैं आपको अब कॉलेज बताऊंगा उस तरीके से आप भर देना, आप लोगों को कॉलेज अलॉट हो जाएगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा और चीज़ मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूँ, थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करूँ। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे बोल रहे हैं कि सर देखे कैसे, तो देखना ऐसे है कि आप लोगों ने जो भी कॉलेजेस भरी थी, जो फर्स्ट प्रायोरिटी दी थी ना, सबसे पहले तो जिन्होंने जिनको फर्स्ट प्रायोरिटी दी थी ना उनको फर्स्ट प्रायोरिटी पर भी मिल गई है। जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी वाले स्टूडेंट होंगे ना, ठीक है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी वाले स्टूडेंट होंगे, उन्हें फर्स्ट प्रायोरिटी जो आप लोगों ने दी है, मतलब दौसा को डिस्ट्रिक्ट को दी है, या फिर आप लोगों ने और जहाँ पर भी जो कॉलेजेज हैं जिनको भी दी है उनको मिल गई होगी। और जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको अब नहीं मिली है फर्स्ट राउंड में, उनको सेकंड राउंड में मैं आप लोगों की हेल्प करूंगा, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लो। सेकंड राउंड जैसे ही स्टार्ट होगा मैं आप लोगों की तुरंत आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो जब भी सेकंड राउंड स्टार्ट होगा आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए, कब स्टार्ट हो रहा है, कब उसकी लास्ट डेट है, कब रिपोर्टिंग करवानी है, क्या नहीं करवाना है, तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अभी सिर्फ इतना कि आप लोगों को बस यह ध्यान रखना है कि गलती बिल्कुल नहीं करनी है। जो भी मैं वीडियो डाल रहा हूँ उनको देख लेना और जो भी मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा वो बिल्कुल सही रखना। बात बस यही है कि आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग कॉलेज भरनी है। मैं आप लोगों को बता दूंगा, अगर आपकी सेवेंटी परसेंट से कितनी सेवेंटी परसेंट से ऊपर है तो आप लोगों को प्राइवेट कॉलेज, मतलब एट्टी से नीचे अगर आपकी परसेंटेज है ना तो आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज नहीं भरनी है, ये आप ध्यान रखो। अगर आपकी एट्टी फाइव से नीचे भी है तो भी आप गवर्नमेंट कॉलेज मत भरो, प्राइवेट भरो, ताकि आप लोगों को कॉलेज मिल जाए, टाइम वेस्ट आपका ना हो। अगर आप गवर्नमेंट लेने के चक्कर में थर्ड राउंड तक जाओगे तो आधी सी पढ़ाई आपकी हो चुकी होगी फर्स्ट ईयर की, है ना। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मैं आप लोगों को फिर और गाइड कर दूंगा। बाकी मैं मिलता हूँ इस नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।